आज हम बात करने वाले हैं गोक्षुर के मेडिसिनल बेनिफिट्स के बारे में, क्यों और किस तरह से गोक्षुर के एक्शंस दिखाई गई है बॉडी के ऊपर, क्यों आयुर्वेदिक डॉक्टर्स इसका इस्तेमाल करते हैं। आज विश्व में स्पेशली ऑस्ट्रेलियन मार्केट ने क्यों हर एक कंपनी आप बोल सकते गोक्षुर के सप्लीमेंट्स बनाए हैं, sold under the heading of testosterone booster, anabolic supplement, क्यों गोक्षुर की इतने ज्यादा डिमांड है। आयुर्वेद के क्लासिकल टेक्स्ट आज से 5000 साल पहले गोक्षुर के बारे में हम सभी को क्या बता रहे हैं कि इसका प्राइमरी यूज क्या है, आजकल मिथ्स क्या चल रहे हैं सोशल मीडिया पर गोक्षुर के बारे में, इसके authentic uses from a totally different perspective one by one हम जानेंगे कि ये एक गोक्षुर आपके सिस्टम में क्या-क्या चेंजेस ला सकता है। आज का ये हमारा टॉपिक है, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। Let us begin. नमस्ते everyone, welcome back to Jyovis. So Ayurveda में एक कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन की है कि अगर एक द्रव्य एक ऑर्गन के तरह अगर दिखता है तो उस द्रव्य के कई बेनिफिट्स है उस ऑर्गन के रोगों के लिए। तो सिमिलरली गोक्षुर के बारे में भी कुछ ऐसा है कि गोक्षुर के जो फल है ये ऑक्सलेट स्टोन जो किडनी और ब्लैडर के होते हैं उस तरह से दिखते हैं। It is having quite some resemblance to the oxalate stones of kidney and bladder and hence इसी के ट्रीटमेंट के लिए गोक्षुर को इस्तेमाल किया जाता है। इसका सबसे पहला यूज क्या है तो बस्ती शोधन, यानी किडनी और ब्लैडर को डिटॉक्सिफाई करना, ये सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट एक्सप्लेन किया है। पहले जानते हैं गोक्षुर ये क्या है, गोक्षुर ये नाम क्यों रखा गया था या क्यों इसे गोक्षुर बुलाया जाता था। तो वेरी सिंपल एक्सप्लेनेशन, गो जी ओ यानी काउ और शूर यानी इसके जो फ्रूट्स रहते हैं इसमें स्पाइन्स रहते हैं, सो कांटे रहते हैं, सो जब और ये फैला हुआ रहता है जमीन पर और इसके फल भी वहां पर होते हैं। सो जब भी काउज चलते हैं तो जब चलते हैं तो उनको इसके फल के जो स्पाइन्स है, जो कांटे हैं, वो चुभते हैं और इसलिए शूर कहा है। सो इसलिए इसका नाम गिरा था गोक्षूर। तो that was a simple meaning. जानते हैं भाव प्रकाश निघंटु में गोक्षुर के बारे में क्या बताया है। सो कुछ ऐसा कहा है, गोक्षुरम शीतलम स्वादु बलकृत बस्ती शोधनम मधुरम दीपनो वृष्य दृष्टि अश्मरिहरम प्रमेय श्वास कासार्श कृच्च हृद्रोग वातानुत। यानी सिंपल लैंग्वेज में अंडरस्टैंड करते हैं गोक्षुरम शीतलम यानी शीत बताया है, it is cool in its potency, तीनों दोष को बैलेंस कर रहा है, वात पित्त कफ तीनों को बैलेंस कर रहा है। मधुर रस बताया, it's sweet in its taste and it is शीत, cool in potency, it is बलकृत यानी हमारे बॉडी को सप्त धातु को, सातों धातु को ताकत देने का काम करता है। बस्ती शोधन जैसे हमने जाना किडनी और ब्लैडर को डिटॉक्सिफाई करता है। वृष्य यानी एफ्रोडीसियाक सेक्सुअल एक्टिविटी को बूस्ट करना, एनहेंस करता है। कई रिसर्चेस हुए हैं गोक्षुर और इसके एफ्रोडीसियाक एक्टिविटी के बारे में कि ये सेक्सुअल एक्टिविटी को या ताकत को किस तरह से एनहेंस करता है, बूस्ट करता है। और हम भी प्रैक्टिस में कई बार गोक्षुर अलग वृष्य द्रव्य जैसे अश्वगंधा, शतावरी, शुंठी, कवच बीज, विदारी खंड, इन पांच द्रव्यों के साथ, जिसे वृष्य योग कहा है, इन पांच द्रव्यों के साथ गोक्षुर का इस्तेमाल करते हैं, which is a great aphrodisiac. It is having good action when it comes to शरीर को ताकत देना या सेक्सुअल एक्टिविटी को बूस्ट करना, टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करना, या जिम में as a supplement, as a medicine for the physical health, for the heart muscle, अलग बेनिफिट्स हम जानेंगे, but as a physical, you know, as a supplement, this combination has a great action. Moving further, दृष्टि यानी हमारे आंखों के लिए इट इज वेरी गुड, हमारे आंखों के आई साइट को इम्प्रूव करता है। अगेन अश्मरी हर, which is the main benefit again for urinary stone. ये डायूरेटिक बताया है, यानी यूरिन फ्लो को बढ़ाना, लिथोट्रिप्टिक एक्टिविटी बताई है, यानी जो स्टोन्स है उसे ब्रेक डाउन करने की कैपेसिटी है गोक्षुर में। सो किडनी स्टोन्स है, गॉल स्टोन्स है, इसके लिए इसके बेहतरीन रिजल्ट्स है। कई रिसर्चेज है जहां पर बताया कि गॉल स्टोन के लिए कोई ट्रीटमेंट ही नहीं है, तो वहां पर कोलेसिस्टेक्टोमी के बगैर आज आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट या कुछ दवाओं से, पंचकर्मा से गॉल स्टोन्स पूरी तरह से रिवर्स किया जा सकता है। That's about gall stones, kidney stones. Moving further, प्रमेह यानी डायबिटीज। सो एंटी डायबिटिक द्रव्यों कई अलग कॉम्बिनेशन जैसे एक्टिव वेद इंडिया, डायासीमेट टैबलेट और डायासीमेट सिरप के साथ साथ गोक्षुर का इस्तेमाल किया जाता है, या कई जो द्रव्य है आज मार्केट में अवेलेबल है या हमें नेचर में कई द्रव्य मिलते हैं जैसे जम्बू बीज, विजयसार, गुड़मार, शिलाजित और गोक्षुर। सो ये combination generally it's a great anti diabetic medicine. So again I repeat, Vijaysar, Jambu बीज, gokshura, shilajit and gudmar. So this is having a very good action. और कई बार पीसीओडी पेशेंट जो होते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस के वजह से दो रोग होने के ज्यादा चांसेस रहते हैं, एक तो थायराइड डिजीज, हाइपोथायरॉयड कॉमनली, और डायबिटीज इंसुलिन रेजिस्टेंस के वजह से। सो, ऐसे एंटी डायबिटिक द्रव्यों का बेहतरीन रिजल्ट होता है। ऐसे एंटी डायबिटिक हर्ब्स यानी गोक्षुर के साथ साथ गुड़मार जो कि लेखन बताए यानी लेखन एक्शन है, स्क्रेपिंग एक्टिविटी है, और इसके साथ साथ कड़ू चिरायत यानी चिरातिक्त, किरातिक्त, ये अलग अलग इसके नाम है। सो गुड़मार, कड़ू चिरायत और गोक्षुर इसका इस्तेमाल किया जाता है कहीं पीसीओडी पेशेंट्स में या कई डायबिटीज पेशेंट्स में। और आप भी एक्सपीरियंस करोगे डायबिटीज या पीसीओडी अगर किसी पेशेंट को है, अगर मॉडर्न पर्सपेक्टिव से आज विश्व में कुछ एक अगर ड्रग दिया जाता है तो वो है मेटफॉर्मिन। और मेटफॉर्मिन क्या है? तो it's anti diabetic medicine given to almost every PCOD patient, या जिन्हें कंसीव करना है, जिन्हें वेट लॉस करना है, जिन्हें, अ, पीसीओडी है, मेटफॉर्मिन ये ड्रग दिया जाता है। सो ऐसे कॉम्बिनेशंस में एंटी डायबिटिक आयुर्वेदिक द्रव्य भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। मूविंग फर्दर, श्वास यानी अस्थमा, कफ, कास के लिए इसके बेहतरीन रिजल्ट्स है।
गोक्षुर को इस्तेमाल किया जाता है यष्टि मधु, अभ्रक भस्म, सीतोपलादि, इस कई कॉम्बिनेशंस के साथ साथ, या गोक्षुर यष्टि मधु अभ्रक या गोक्षुर यष्टि मधु, ये combination works great for many of the asthmatic patients या कफ, रिकरेंट कफ, कोल्ड, साइनुसाइटिस ऐसे पेशेंट्स के लिए provides strength to the body. So that's about श्वासन कास। अर्श यानी पाइल्स, कई एनोरेक्टल डिजीजेस के लिए गोक्षुर का इस्तेमाल किया जाता है। अगेन एक्टिविटी है, रिसर्च है, Gokshur and its anti-inflammatory activity on, uh, you know various diseases like piles, fissure, fistula. Again, I'll put all these research articles description box में, तो आप उस लिंक्स को भी या आर्टिकल्स को भी पढ़ सकते हो। मूविंग फर्दर, हृदय रोग वातानुत यानी हृदय रोग कार्डियक डिसीज है जहां पर मेनली वात का प्रकोप है या वात के ओरिजिन के है, तो वहां पर गोक्षुर का इस्तेमाल किया जाता है। अगेन रिसर्च हुआ है gokshura and its cardiotonic activity या cardiac activity, cardiac booster. So again results are great. सारे links will add in the description box below. Heart को या हार्ट के मसल्स को ताकत देने का काम है गोक्षुर का। सो, ये सारे बेनिफिट्स है गोक्षुर के। कहीं एंडलेस you know topics या कॉन्सेप्ट्स हम एक्सप्लेन कर सकते हैं when it comes to gokshura, and this is what I love sharing to all of you all. That's about gokshura. Gokshuradi guggul नाम की एक दवा है जो मार्केट में आज हर जगह पर मिलती है, डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं। गोक्षुरादि गुगुल क्या है? तो गुगुल को योगवाही बताया है, यानी एनहेंसर बताया है, यानी किसी भी द्रव्य के साथ अगर हम गुगुल को ऐड करते हैं तो ये योगवाही यानी ये उस द्रव्य के प्रॉपर्टीज को एनहेंस करता है, और इसलिए गोक्षुरादि गुगुल गोक्षुर के प्रॉपर्टीज को एनहेंस करता है। आजकल मार्केट में अक्रॉस द ग्लोब गोक्षुर के सप्लीमेंट्स अवेलेबल हैं। 100 250 mcg daily once और ट्वाइस is very useful. Uh, कई मार्केटिंग टेक्निक जैसे testosterone booster, एनाबॉलिक जैसे अलग-अलग सेल्स टेक्निक से इसे सेल किया जाता है और very costly, you know, at a very high range it is sold, but it is nothing but gokshura. But under the guidance of an authentic Ayurvedic doctor आपको इसके बेहतरीन रिजल्ट्स मिलते हैं। क्यों? क्योंकि 3 से 5 ग्राम या 3 से 10 ग्राम इसका डोज है दिन में 1 से 2 या 3 बार, depending on an Ayurvedic doctor. और अनुपान ये हर एक द्रव्य के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि किस तरह से हम उसे लेते हैं। गोक्षुर अगर वरुणादि काढ़ा के साथ अगर हम लेते हैं तो it is having a different action, it is going towards the kidneys. If you take it with certain medicated ghee तो उसके अलग एक्शन है। अगर हम लेते हैं हनी के साथ तो अस्थमा के लिए या कफ के विकार के लिए इसके अलग बेनिफिट्स है। घृत के साथ लेते हैं तो पित्त के लिए। सो अलग अलग तरह के दवाइयाँ अलग अलग तरह के मीडियम्स के साथ अगर हम देते हैं तो उसके टोटली डिफरेंट एक्शन होते हैं। And that's where an Ayurvedic doctor steps in and cures the root cause of most incurable diseases. So ये गोक्षुर के बारे में है। Gokshura for pregnant women, again gokshura सिद्ध क्षीर के बेहतरीन रिजल्ट्स है प्रेगनेंसी के टाइम पर। 100 एम एल पानी, 100 एम एल दूध, 10 gram gokshura, boil it on low flame, strain the liquid, और ये दूध को या मेडिकेटेड दूध को हमें लेना है ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी टाइम।
बॉडी को ताकत देने का काम, मदर को और चाइल्ड को दोनों को पोषण देने का काम। It is a great, you know, having great nutritional value. कई रिसर्चेस इसके ऊपर हुए हैं, गोक्षुर सिद्ध शीर and its nutritional efficacy. So that's again very very useful. 9 month के टाइम पे पेशेंट्स विश्व से आज आयुर्वेद के पास आ रहे हैं कि उनको आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट चाहिए या आयुर्वेदिक एएनसी जिसके बेहतरीन रिजल्ट्स है। प्रेगनेंसी के 9 मंथ पर सारे कॉम्प्लिकेशंस को कम करना, cough, cold, sinusitis, headache, nausea, vomiting, diabetes, hypertension, सारी चीजों को काफी हद तक कम करना, मासानुमासिक कई औषधि जो आयुर्वेदिक डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं 9 मंथ्स के फेज में, Gokshur is a very important herb. Gokshur, Vidarikand, Sariva, Manjistha, you know, Kutaj, Kutki, Vidarikand, Gambhari, ये सारे इंपॉर्टेंट द्रव्य है जो मोस्ट फीमेल्स को लेने चाहिए प्रेगनेंसी के टाइम पर for having a smooth, safe and painless delivery. और बेबी जो है उसके इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, क्योंकि बिल्डिंग जो है उसका बेस एक ही बार तैयार किया जाता है। बेस अगर एक बार रेडी हो गया तो वो रेडी हो गया, you can't change the base again once the building is formed. So Ayurveda roots को या बेसिक्स को बहुत ज्यादा, अ, फोकस करता है। प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के लिए गोक्षुर सिद्ध शीर प्रिस्क्राइब किया गया था। 3 से 4 महीने के लिए जब इस मेडिसिन को लिया गया था, रिपोर्ट्स को रिपीट किए गए थे, drastically the prostate enlargement, there were improvements seen in terms of reports, and all of this are the benefits. We can talk endless when it comes to Gokshur. So this was all for today. अगर आपको कोई डाउट्स या क्वेश्चंस है कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। एंड दिस इज हाउ एक गोक्षुर के इतने ज्यादा बेनिफिट्स है बॉडी के अलग-अलग सिस्टम्स के ऊपर। कोई डाउट्स क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। And do like share this video further, do like and share this video further. Until next time, from Jyovis and the team, look impressive, be progressive.